So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टील सेक्टर के, मेटल सेक्टर के इन शेयर्स को लेकर TATA STEEL, NMDC, Vedanta. यहाँ पर ये तीनों ही शेयर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एक ऐसे शेयर की बात करेंगे जिसमें अगर उस स्टॉक के आपके पास अगर 11 शेयर भी हो गए उसके बदले बिल्कुल आपको 100 शेयर मिलने वाले हैं। बिल्कुल यहाँ पर आपको मिलेगा बोनस, बोनस के साथ होगा स्टॉक स्प्लिट। तो बिल्कुल वीडियो का एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करो। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करेंगे TATA STEEL LIMITED से। 111.25 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। 0.45 रुपीज़ के अराउंड की एक गिरावट नजर आई है 0.40% के हिसाब से। वही गाइस, यहाँ पर अगर देखें तो TATA STEEL में काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। यहाँ पर जो ए एम सीज़ है, ए एम सीज़ है, उन्होंने यहाँ पर ख़रीदे हैं 7.22 crore shares of TATA STEEL in the last month. तो पिछले महीने में ए एम सी ने यहाँ पर अगर देखें तो लगभग 7.22 करोड़ शेयर्स बाय किए हैं TATA STEEL में लास्ट मंथ। यहाँ पर अगर देखें their holding in steel manufacturer surged 95.42 crore shares at the end of November. यहाँ पर अगर देखें नवंबर के एंड तक 95.42 करोड़ शेयर्स यहाँ पर इनके पास होंगे सिर्फ स्टील सेक्टर के। यानी यहीं से पता चलता है कि स्टील सेक्टर में एक बड़ा मूव हमें देखने को मिल सकता है। सो ऐसा बढ़ते आगे, यहाँ पर इस TATA STEEL के कुछ लेवल्स हैं, उन्हें डिस्कस करना भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो स्टॉक में इस पर्टिकुलर लेवल से हमें एक बढ़त देखने को मिली थी, यहाँ से स्टॉक में एक गिरावट भी आई। इस पर्टिकुलर लेवल पे फिर से शेयर ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से रिजेक्शन, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट लिया, मिला एक ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद ये यहाँ पर से ऊपर की ओर जाने की पूरी कोशिश कर सकता है। सो यहाँ पर बात कर रहे हैं हम सिर्फ 30 मिनट चार्ट फ्रेम पर, यानी कल के लेवल्स यहाँ पर हम देख रहे हैं। यहाँ पर अगर गाइस ये ऊपर की ओर कंटिन्यू करता है तो 116 रुपीज़ के अराउंड का जो लेवल है वो इसी तरीके से अचीव होता हुआ हमें TATA STEEL LIMITED में देखने को मिलेगा। वही बात करें वन वीक के टाइम फ्रेम पर भी, वन वीक के टाइम फ्रेम पर आपके सामने लेवल्स हैं। यहाँ पर गैस अगर आप देखोगे तो इस पर्टिकुलर लेवल से शेयर सपोर्ट ले रहा था, बिल्कुल यहाँ से रिजेक्शन भी मिला, यहाँ से भी रिजेक्शन मिला, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया। अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद स्टॉक में एक ब्रेकआउट हमें मिला। ब्रेकआउट के बाद गाइस कहीं ना कहीं हमें इस पर्टिकुलर लेवल से भले ही रिजेक्शंस मिले हो, बट यहाँ पर स्टॉक कंटिन्यू ऊपर की ओर कर सकता है और जो बड़े लेवल्स हैं वो यहाँ पर अचीव हो सकते हैं, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक बस ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट का वेट करना है। ट्रेड लाइन अगर ब्रेक हो जाती है तो स्टॉक 150 रुपीज़ के।
वन फिफ्टी प्लस ये शेयर ईजी तरीके से हमें जाता हुआ नजर आने वाला है। यहाँ पर पॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न भी हम इसे कह सकते हैं। यहाँ पर स्टॉक में रिजेक्शन है, यहाँ पर रिजेक्शन है, यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक वन फिफ्टी रुपीज़ के अबव ईजी तरीके से हमें जाता हुआ नजर आएगा। नेक्स्ट शेयर है हमारा वेदांता लिमिटेड। वेदांता लिमिटेड में यहाँ पर अगर देखें सेमीकंडक्टर जो चिप यहाँ पर जो प्लांट बनाने वाले हैं गुजरात में, उससे रिलेटेड काफ़ी बड़ी खबर सामने आई है। यहाँ पर स्टॉक में अच्छी मोमेंटम भी नजर आई। 312.60 रुपीज़ के अराउंड हमें शेयर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। 3.70 रुपीज़ के अराउंड शेयर में अगर देखें तो हमें यहाँ पर क्लोजिंग देता, यहाँ पर रिटर्न देता हुआ नजर आया है। 1.20% के हिसाब से अच्छे रिटर्न्स हमें मिले हैं इस शेयर में। वही गाइस यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक ने आज इसका अच्छा हाई भी लगा, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ तक का स्टॉक ने हाई लगाया। यानी स्टॉक आज एक तीन सौ दस रुपये पे ओपन हुआ था, तीन सौ सोलह रुपये तक का स्टॉक अच्छा मोमेंटम यहाँ पर बता चुका है। अ, साथ ही बात करेगा इस Vedanta shares rise after inking semiconductor pact. So guys यहाँ पर जो जापानीज फर्म है यहाँ पर डेवलप कर रहा है इंडियन सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम को यहाँ पर क्रिएट किया जा रहा है। तो यहाँ पर कितने जापानीज फर्म है, लगभग थर्टी जापानीज फर्म है। अ, बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ा अ, यहाँ पर रीजन था, अ, वेदांता की ओर से और उस पर काम अभी स्टार्ट हो गया है। तो उससे हम वेट ही कर रहे थे कि अभी न्यूज़ आएगी और इसका इम्पैक्ट हमें देखने को भी मिला। शेयर्स की यहाँ पर इसके पैटर्न्स की बात करें तो ये भी हमें पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर गाइज अगर आप देखोगे स्टॉक में सपोर्ट हमें मिल रहे हैं इन दो पर्टिकुलर लेवल्स पे और ऊपर से हमें इन दो लेवल्स पे रिजेक्शंस भी देखने को मिल रहे हैं। साथ ही मिल रहा है एक शानदार ब्रेकआउट, क्योंकि यहाँ से आप देखो स्टॉक में एक बिल्कुल एक रेंज क्रिएट हुई, स्टॉक ने बैक टू बैक तगड़े रिटर्न्स दिए, यहाँ से रिजेक्शन मिला, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक 324 या फिर 320 रुपीज़ के अराउंड, 320 रुपीज़ के अराउंड शेयर इजी तरीके से हमें जाता हुआ नज़र आने वाला है। इस चीज़ का भी गाइस आपको ध्यान रखना है। वेदांता लिमिटेड बिल्कुल पॉजिटिव है हम। और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे स्टॉक यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर यहाँ से सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से सपोर्ट लेके भी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज़ का लेवल इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आप देखो इस लेवल से ही हमें गिरावट देखने को मिली थी। इस लेवल को ही ब्रेक अगर कर देता है तो ऊपर के जो गैप्स है वो फिल होंगे और 400 का जो टारगेट है वो इजी होगा, क्योंकि 400 के लेवल से काफ़ी बड़ा गैप डाउन हमें वेदांता में देखने को मिला था। बात होगी NMDC लिमिटेड की। सो गाइस NMDC लिमिटेड में गिरावट हमें देखने को मिली है। यहाँ पर स्टॉक अगर देखें 123.20 रुपीज़ के अराउंड शेयर क्लोजिंग देता हुआ हमें नजर आया।
गिरावट की बात करें वन पॉइंट टेन रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर एक फॉल देखने को मिला है। ज़ीरो पॉइंट एटी एट परसेंट के हिसाब से एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। सो गाइज़ यहाँ पर क्या होगा, क्या स्टॉक आगे भी गिरावट ही बताने वाला है, इसे हम देखेंगे। और यहाँ पर आप देखो इन पर यहाँ इस पर इम्पोर्टेंट लेवल्स को थर्टीन मिनट चार्ट फ्रेम पर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर हमें सपोर्ट लेता हुआ नज़र आया। यहाँ से स्टॉक में दो बार हमें रिजेक्शंस मिले हैं, यहाँ पर फिर स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ हमें कंफर्म नज़र आती है कि स्टॉक यहाँ पे अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद यहाँ से सीधा ऊपर की ओर जाएगा और अगर ब्रेकआउट मिलता है तो और बड़े मोमेंटम हमें यहाँ पर एनएमडीसी लिमिटेड में देखने को मिलेंगे। और साथ ही गाइस यहाँ पर स्टॉक में रिजेक्शन है, यहाँ पर स्टॉक में रिजेक्शन है, यहाँ पर ब्रेकआउट का हम वेट कर रहे हैं इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करने का, तो यहाँ पर ये थोड़ा रिजेक्शन खाएगा, बट ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो स्टॉक में वन फोर्टी रुपीज़ का लेवल बिल्कुल अचीव होगा, क्योंकि वहाँ से एक बड़ा रिजेक्शन हमें देखने को मिला था। एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे हम और बड़े टारगेट्स का वेट कर रहे हैं, लगभग टू हंड्रेड रुपीज़ के लेवल का अचीव होगा होगा। यहाँ से सपोर्ट है, यहाँ से सपोर्ट है, यहाँ से रिजेक्शंस भी है। ब्रेकआउट मिलते से ही स्टॉक यहाँ से ऊपर की ओर जाने की बिल्कुल कोशिश करने वाला है। अब बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जो यहाँ पर स्प्लिट भी होगा, बोनस भी देने वाला है। स्टॉक का नाम है अल्टोन टेक्सटाइल लिमिटेड। यहाँ पर आप देख सकते हो बोनस मिलेगा नाइन इस टू वन का स्प्लिट होगा स्टॉक टेन इस टू वन। यानी गाइस यहाँ पर पहले बोनस की बात करें नाइन इस टू वन, यानी आपके पास एक शेयर है तो बिल्कुल नौ शेयर मिलेंगे, यानी आपके पास दस शेयर है तो उसके बदले नब्बे शेयर्स मिलने वाले हैं चौदह दिसंबर। यानी आप अगर ख़रीदते हो आजकल में तो बिल्कुल आपको बोनस शेयर मिलने वाले हैं। और साथ ही ये शेयर स्प्लिट भी होगा और वन टेन इस टू वन का, यानी एक शेयर के ऊपर आपको मिलने वाले हैं दस शेयर, यानी आपके पास इस शेयर को बोनस और स्प्लिट को मिला के ग्यारह शेयर हो गए तो आपको हंड्रेड शेयर मिलने वाले हैं। तो बिल्कुल आप इस स्टॉक को भी फोकस में रख सकते हो, वॉच लिस्ट में रख सकते हो। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और गाइस कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.